दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हॉट स्पॉट स्टडी पर। SSC gd को लेकर काफ़ी दिनों से आप लोग के कमेंट आ रहे थे कि सर कुछ इसको लेकर अपडेट दीजिए। देखिए, हम बहुत काम की बात करेंगे इस वीडियो पे। SSC gd के 2018 के जो स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से समझिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और आपको कुछ आंसर्स भी देने हैं मुझे कमेंट पे, तो वो भी मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। देखिए दोस्तों, ये यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें। SSC gd की और जो न्यू वैकेंसीज आती हैं उनसे रिलेटेड अपडेट, डिफेंस से रिलेटेड अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहती है, तो सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकॉन बना होगा उसे भी प्रेस कर देना। देखिए दोस्तों, SSC gd को लेकर अभी 10 नवंबर तक, ठीक है, 10 नवंबर तक आप लोगों का क्या चलना है, आरएमई चलना है, री मेडिकल चलना है, ठीक है। जब ये, और इसमें दोस्तों प्लस चार दिन और ऐड किया गया था, ठीक है, एडिशनल डेज, ठीक है, आप इस चीज़ को समझ लेना। 10 तारीख तक चलना है, चार दिन और एक्स्ट्रा वर्क के लिए यूज़ किया गया था री मेडिकल के लिए। अब देखिए, जो एडिशनल कैंडिडेट्स हैं, एडिशनल कैंडिडेट्स का मेडिकल आपको पता है हो चुका है, उनका री मेडिकल होना है। जो बच्चे उसमें डिस्क्वालीफाई कर दिए गए होंगे किसी पॉइंट में, तो उनका जो है री मेडिकल होगा, ठीक है, एडिशनल कैंडिडेट्स का। तो जो एडिशनल कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, इनका जो री मेडिकल है वो कितने दिन चलेगा? देखिए दोस्तों, इनका जो है ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, क्योंकि जो बाहर हुए होंगे उनने अप्लाई किए होंगे, उनको जो भी अप्लाई करने का समय मिला होगा पंद्रह बीस तीस दिन। इनका जो री मेडिकल है करीब दोस्तों पंद्रह से बीस दिन के अंदर कर करवा दिया जाएगा, ठीक है, इससे ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक है। अभी हम सबसे पहले चलते हैं सीआरपीएफ की वेबसाइट पे। यहाँ पर हम आएंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा कि अभी एडिशनल के जो कैंडिडेट्स हैं, जो अभी एडिशनल के कैंडिडेट्स हैं, इनका जो री मेडिकल का एडमिट कार्ड है अभी तक इसको लेकर कोई भी लिंक ओपन नहीं है। अभी आप यहाँ पर देखेंगे डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन की है सीटीजीटी की, और री मेडिकल की बस अपलोड की गई है, ठीक है। एडिशनल के री मेडिकल की अपलोड अभी नहीं हुई है। तो आप ये समझिए दस तारीख तक तो आपको पता है कि री मेडिकल चलना है सीटीजीटी का। इसके बाद दोस्तों एडिशनल कैंडिडेट की जो लिंक है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी सीआरपीएफ की साइट पे, उसकी लिंक एक्टिवेट होती ही आपको इन्फॉर्मेशन हॉटस्पॉट स्टडी पर मिल जाएगी सबसे पहले, ठीक है। अब वो लिंक आएगी, फिर उनका जो है री मेडिकल कंडक्ट कराया जाएगा एडिशनल कैंडिडेट्स का, और एडिशनल कैंडिडेट्स का जो चलेगा करीब पंद्रह से बीस दिन चलेगा। कुछ लोगों को बुलाएंगे, कुछ लोगों को, क्योंकि वो भी कैंडिडेट्स हैं, करीब thirty two forty percent pass हुए होंगे, बाकी री मेडिकल के लिए फेल हो चुके होंगे या जिनको री मेडिकल मिला होगा। फिर इनमें से कुछ सारे के सारे लोग अप्लाई करेंगे री मेडिकल के लिए, ठीक है। कुछ कुछ लोग रह जाएंगे, बाकी ज़्यादातर लोग अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। फिर उनका एक्सेप्ट होगा, फिर उनका जो है बुलाया जाएगा। तो ये प्रक्रिया ऐसी चलेगी, करीब पंद्रह बीस दिन इनका जो री मेडिकल कंडक्ट करवाने में लगेगा। री मेडिकल कंडक्ट हो जाने के बाद दोस्तों आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर होने में करीब करीब मेरे हिसाब से दोस्तों तीस से पैंतालीस दिन का समय लगेगा, ठीक है। ये आप समझ लीजिए कि एडिशनल कैंडिडेट्स का री मेडिकल कंडक्ट करवाने के बाद भी तीस से पैंतालीस दिन का समय लगेगा। ये वर्क लगता ही है, इसमें कोई जल्दबाजी या कोई ऐसी चीज़ें नहीं होती, इस चीज़ को आपको समझना होगा, ठीक है। ये इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको लग रहा है कि तुरंत बहुत जल्दी रिजल्ट आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होना वाला है और ऐसा कुछ होता भी नहीं है, ठीक है। नंबर नहीं बताने हैं कि आपको इतने नंबर आए हुए हैं, आपको फाइनल मेरिट निकालनी होती है सारे कैंडिडेट्स की। मुझे पता है सारे निकालना बहुत आसान होता है, लेकिन उनकी सारी चीज़ें भी तैयार करनी होती है, क्योंकि जैसे ही फाइनल मेरिट आती है और लोग फिर ज्वाइनिंग का इंतज़ार करने लगते हैं, क्योंकि उन्हें ज्वाइनिंग भी करवाना है, ठीक है। तो उस हिसाब से वो चीज़ें वो लोग करते हैं। और आप लोग मुझे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि आपको क्या लगता है, क्या री जो आपका फाइनल रिज़ल्ट है वो दिसंबर के लास्ट में आ जाएगा या फिर जनवरी के मिड में आएगा, जनवरी के स्टार्टिंग में आ जाएगा, या फिर जनवरी 2021 के लास्ट में आएगा, या फिर फरवरी में आएगा, या कुछ लोग मार्च सोच रहे हैं, मुझे नहीं पता। आप मुझे आपकी सोच मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है, याद से बताइएगा कमेंट करके। और एक उसमें बिल्कुल मुझे एक्यूरेट तरीके से समझाना प्रैक्टिकली कि सर इस वजह से दिसंबर तक आ सकता है, या इस वजह से जनवरी तक आ सकता है, इस वजह से फरवरी तक आ सकता है। ऐसे करके आप समझा कर बताइएगा, मन से कुछ भी मत लिख देना कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मन से मत लिखना, सोच समझ कर समझाना कि इस तरीके से आ सकता है, ठीक है। तो मैं देखूंगा मुझे किसकी बात सही लगती है, कौन कितना एक्यूरेट अपना दिमाग चला रहा है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को, और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। इन्फॉर्मेशन आगे जैसे ही आती है आपको हॉटस्पॉट स्टडी पर मिल जाएगी।